फ्रेंड कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं samsung गैलेक्सी में जिनमें one U I 3.1 का अपडेट आ चुका है, तो उसके अंदर दोस्तों जो Notification Panel होता है उसके अंदर बहुत सारे नए फीचर ऐड किया गया है, या बोल सकते हैं उसमें कुछ Hidden Features होते हैं दोस्तों, उसके बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों ये Hidden Features क्या होते हैं, कैसे यूज़ करते हैं और एक्चुअल में आपको ये मिलने का हैं, इस, इसके बारे में आज की वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। और one ui 3.1 में और क्या नए फीचर्स है जिसके लिए मैंने एक, एक पहले ही वीडियो बना रखी है जिसका लिंक मैं आई बटन पर दे दूंगा, चाहे तो आप वाली वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में सिंपल बताने वाला हूँ Notification Panel के Hidden Features और उसको कैसे यूज करेंगे और ये कहाँ मिलने वाला है दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया आपको बताने वाला हूँ Notification Panel के हिडन फीचर के बारे में। तो सबसे पहले अगर आप नोटिफिकेशन को यहाँ नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे आपको 3 से 4 आपको यहाँ पर चीज़ें मिल रही हैं। like सबसे ऊपर आपको दिख रहा होगा जहाँ व्हाट्सअप का मैसेज आया, ऊपर आपको दिख रहा होगा ये कन्वर्सेशन लिखा हुआ जो कि पहले नहीं आता था, अब यहाँ पर आपको कन्वर्सेशन अलग से दिख गया है। और नीचे अलर्ट नोटिफिकेशन, जिसको अलर्ट आएगा, जिसका मतलब अगर आपके पास अपने साउंड पे कर रखा है तो आपको साउंड आएगा या ट्यून आएगी, अगर वाइब्रेट पे है तो वाइब्रेट आएगा। और उसके नीचे आएंगे तो आपको एक और कैटेगरी मिल रही है साइलेंट नोटिफिकेशन की, आपको दिख रहा होगा। तो ये आपको 3 कैटेगरीज में बांटा गया है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे सबसे ऊपर अगर आप देख रहे हैं जहाँ व्हाट्सअप पे आ रहा है वहाँ कन्वर्सेशन, अगर कोई भी ऐसी कोई ऐप है जो कि चैटिंग से रिलेटेड है उसके मैसेज बाय डिफॉल्ट आपको ऊपर टॉप पे दिखने वाले हैं, चाहे वो मैसेज बाद में भी आया वो आपको टॉप में मिलेगा ताकि आपको ईजिली उसको फाइंड कर पाए, अगर आप रिप्लाई करना हो तो ईजिली कर पाएँ। और अलर्ट नोटिफिकेशन जो कि ये है कि अगर आप चाहते हैं कि इन ऐप्स की अलर्ट आए तो आपको यहाँ पर अलर्ट आ जाएगा। अगर आप नहीं चाहते कोई भी ऐप की अलर्ट आए तो आपको यहाँ पर प्रेस करके रखना है। प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, आपको दिख रहा होगा अलर्ट और साइलेंट का। अगर आप चाहते हैं कि इस ऐप की आपको अलर्ट नहीं आए, नोटिफिकेशन की वो सिंपल नोटिफिकेशन आए और आपको कोई ट्यून नहीं आए तो आपको यहाँ साइलेंट पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको कर देना है इसको डन। इसके लिए आपको करना क्या होगा, सिंपल ये आपको यहाँ पर क्लिक करके रखना है तो ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पर ये ऑप्शन खुल जाएंगे अलर्ट और साइलेंट का आपको दिख रहा होगा। सिंपल ये आपको जिस पर भी करना है उस पर कर सकते हैं। और जिनको अलर्ट करके रखा है उनको आपको अलर्ट से हटाना हो या बोलते हैं साइलेंट पे कर रखा है उनको साइलेंट से हटाना हो तो आप उसको अलर्ट पे वापस क्लिक कर सकते हैं। तो ये तो हो गया दोस्तों बेसिक फीचर, जो कि मेन काम का फीचर है उसके बारे में बता दूँ दोस्तों। होता क्या है, कुछ नोटिफिकेशन ऐसी होती हैं कि आपको नोटिफिकेशन पढ़ना भी है, बट मान लीजिए अगर आप यहाँ पर किसी को मैसेज टाइप कर रहे हैं, मैसेज को किसी को कुछ भी कर रहे हैं, like मैसेज ही टाइप कर रहे हो, कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आ गया, like यही व्हाट्सअप का नोटिफिकेशन आ गया, बट आप उसको मिस भी नहीं करना चाहते, उसको ओपन भी करना है और जो आपका काम है आप उसको भी बंद नहीं करना चाहते, तो उसके लिए दोस्तों आपको बहुत ही कमाल का फीचर ऐड कर दिया गया है, जो कि इसमें नोटिफिकेशन में आफ्टर one ui 3.1 आपको करना क्या होगा, उस मैसेज को या उस चैट को जिस ऐप को आपको नोटिफिकेशन को खोलना है, सिंपली आपको उस पर प्रेस करके रखना है। प्रेस करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपका ऑटोमेटिक ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आप देख रहे होंगे यहाँ ड्रैग हेयर का ऑप्शन आ गया, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर। यहाँ जैसे ही ड्रैग करेंगे ड्रॉप एंड डाउन तो यहाँ पॉपअप में खुल जाएगा और यहाँ ऊपर की तरफ करेंगे तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, मैं आपको दोनों चीज़ें करके यह ड्रैग ओपन करा तो आप यहाँ पर देखेंगे ये ओपन हो चुका है पॉपअप व्यू में और जो आपके पीछे वाली जो ऐप है वो वापस चल रही है।
तो दोस्तों जैसा कि मान लीजिए आप मान आप अपने कोई गैलरी में किसी चीज़ की फ़ोटोज़ देख रहे हैं और आपके पास आ गई कोई नोटिफिकेशन, आपको उसको भी खोलना है और बट आप ये चाहते हैं कि आपकी जो करंट वर्किंग है वो बंद ना हो, तो सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको देखेंगे जैसा कि मैंने आपको पॉपअप में खोल के बता दिया था, अब आपको मान लो स्प्लिट में करना है तो आप सिंपली ऊपर ड्रॉप कर देंगे तो आपकी दोनों चीज़ें चलती रहेंगी। यहाँ पर ये खुल गया है, ऊपर आपका व्हाट्सअप भी खुल गया है। तो सिंपली आपको करना क्या होगा, उस नोटिफिकेशन को, जो भी नोटिफिकेशन को आपको खोलना है उस पर क्लिक करना है। क्लिक करके थोड़ा सा वेट करना है। वेट करने के बाद आपको यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर उसमें स्प्लिट स्क्रीन पर भी खुल जाएगा, ऊपर नीचे कहीं भी ट्रैक करके अगर आपको पॉपअप में खोलना है तो पॉपअप के लिए बीच में खोल देंगे तो ये पॉपअप में आपका खुल जाएगा। तो ये आप आराम से इसका यूज़ कर सकते हैं। आपको क्लोज़ करना हो तो यहाँ पर ये आ जाएगा, आप यहाँ से इसको क्लोज़ भी कर सकते हैं। क्लोज़ करने के लिए सिंपली आपको यहीं पर क्लिक करना है और यहाँ से इसको क्लोज़ करेंगे तो ये क्लोज़ हो जाएगी। यहाँ पर आप कोई सी भी ऐप खोल सकते हैं जो कि सपोर्ट करता है, लाइक कुछ ऐप्स इसमें सपोर्ट नहीं करती होंगी तो वो आपके पास नहीं खुलने वाली। आप देख रहे हैं जैसे फ़ोटोज़ है, ये सपोर्ट करता है तो ये नीचे भी आ गया। दोस्तों बहुत ही कमाल का ये फीचर मुझे लगा है स्प्लिट स्क्रीन वाला, या बोल सकते हैं सॉरी Notification Panel में हिडन फीचर। अगर आप कोई वर्क भी कर रहे हो, आपको सिंपली उस किसी चीज़ को ओपन करना है तो बस आपको वहाँ पर करना क्या है, उसको प्रेस करके रखना है और वो वहाँ पर ऑटोमेटिक ही ओपन हो जाएगा, जिससे आपका काम का काम भी नहीं रुकेगा और आपका दूसरा काम भी वहाँ पर हो जाएगा। सिंपली आपको ऐसे प्रेस करके रखना है और वहाँ पर आप उसको छोड़ देंगे तो ये वहाँ पर ओपन हो जाएगा। जो ऐप सपोर्ट नहीं करेंगी वो आपके पास पॉपअप में डायरेक्टली खुल जाएंगी। बाकी मोस्टली ऐप्स यहाँ पर सपोर्ट करती हैं और बहुत ही अच्छे से वर्क करती हैं पॉपअप में। लाइक अगर सबसे ज़्यादा अगर आप व्हाट्सअप पे यूज़ करते हैं, लाइक मैं आपको बता देता हूँ, ये मैंने व्हाट्सअप पे गया, व्हाट्सअप पे जाने के बाद मैं अपने दूसरे नंबर पे ही आपको टेक्स्ट करता हूँ। लाइक मैंने अपने दूसरे नंबर पे ही यहाँ पर टेक्स्ट करा और वो मैसेज ऊपर आ गया है। मैं तो यही वाला व्हाट्सअप भी खोल के रखता हूँ और मुझे दूसरा भी खोलना है, मुझे दोनों ही चलाना है। आप देख सकते हैं कि एक मेरा खुला हुआ है, दूसरे पे मैंने मैसेज करा हुआ आ गया है। सिंपली आप उसको प्रेस करके रखेंगे, प्रेस कर रखने के बाद आपको यहाँ पर ये ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप इसका दोनों को आराम से यूज़ कर पाएंगे। तो दोस्तों ये होता है Notification Panel का हिडन फीचर। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ like ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है या बोल सकते हैं आपको बेकार लग रही हो तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी आप मुझसे Comment करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूँगा। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यहाँ पर मैं इंस्टाग्राम पे आपको देख रहे होंगे स्क्रीनशॉट लगा के दिखा रहा हूँ। तो thank you दोस्तों।